Welcome to ABHITI CLASSES. ABHITI CLASSES में आप सभी का स्वागत है। Physical education के लगातार हम आपके लिए लेके आ रहे हैं टॉप 25, टॉप 25 जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए होंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से आपको तैयारी करनी है। हर दिन आप बिल्कुल टॉप 25 के साथ जुड़े रहिए। और आज चलते हैं अपने पहले प्रश्न पे, और साथ में चलते चलते आप वीडियो को लाइक भी जरूर करते चलें। <clears throat> भाई पहला प्रश्न है अपना कि 5 से 10 मिनट का जो मंद गति से टहलना है ना, 5 से 10 मिनट का जो मंद गति से टहलना निम्न स्तर के व्यायाम का विस्तारण कहलाता है। तो क्या कहलाता है वो? हम उसी को कहते हैं क्या? Cool down. क्या? Cool down. जब हम 5 से 10 मिनट तक जो मंद गति से टहलते हैं उसी को हम कूल डाउन के नाम से जानते हैं। ठीक है, कूल डाउन आप कहिए, है ना, बिल्कुल। कूल डाउन में क्या होता है भाई, अगर आपने हार्डवर्क किया है, एक्सरसाइज की हुई है, तो भाई कूल डाउन जरूरी है। उसमें होता क्या है कि आपकी जो धड़कनें हैं, हार्ट बीट है, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी और जो है आपके शरीर की जो थकावट है वो क्या होगा, बिल्कुल दूर हो जाएगा, क्योंकि लैक्टिक अम्ल जो है आपकी खत्म हो जाती हैं, समाप्त हो जाती हैं। चलिए अपना जो दूसरा प्रश्न है यहाँ पर है कि व्यायाम के बाद शांत होना महत्वपूर्ण है। व्यायाम के बाद शांत होना या फिर कूल डाउन जिसको आप कहते हो, भाई क्यों? क्योंकि शरीर की कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति और खपत में संतुलन बनाने का क्या मिलता है भाई, समय मिलता है। और उसी से क्या भाई आपको लैक्टिक अम्ल को निकालता है, है ना, वह जो है लैक्टिक अम्ल को निकालता है। और जब तक भाई आपके अंदर भाई ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं होगी तब तक आपके जो लैक्टिक अम्ल हैं उनका निष्कासन भी नहीं हो पाएगा। कहने का तात्पर्य शांत होना बहुत जरूरी है, किसके बाद? व्यायाम के बाद। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि शारीरिक प्रशिक्षण के बाद कूल डाउन जरूरी होता है। कूल डाउन जरूरी होता है भाई। कूल डाउन को हम लिम्बरिंग डाउन या फिर वार्मिंग डाउन भी कहते हैं। क्या भाई वो करता क्या है? वो करता है श्वास दर को सामान्य, क्या श्वास दर को सामान्य करता है और उसी के साथ साथ लैक्टिक अम्ल का जो स्तर है, जो लेवल है, वो भी घटाता है। ठीक है, ये बिल्कुल आप याद रखना कि यहाँ पर ये दोनों बिल्कुल सही होंगे। ठीक है, देखते हैं अपना अगला प्रश्न। और यहाँ पर है कि किसी भी प्रतियोगिता के बाद यह प्रशिक्षण लाभदायक है। तो कौन सा प्रशिक्षण? मैंने आपको बताया कि भाई प्रतियोगिता कोई भी हो, है ना, कोई भी हो, लेकिन वहां पर लिम्बरिंग डाउन या फिर वार्मिंग डाउन जो है, है ना, वार्मिंग डाउन, कूल डाउन या फिर लिम्बरिंग डाउन करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो भाई प्रशिक्षण कौन सा? लिम्बरिंग डाउन, जिसको आप ठंडा होना के नाम से जानते हैं। तो यह जो है बहुत ही ज़्यादा लाभदायक साबित होता है। ठीक है, चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। और यहाँ पर भी कहा जा रहा है कि भाई लिम्बरिंग डाउन कब करते हैं? तो लिम्बरिंग डाउन, कूल डाउन या फिर वार्मिंग डाउन, ये तीनों नाम आप बिल्कुल दिमाग में डाल लो कि ये तीनों होते एक हैं, है ना, ये तीनों होते और एक हैं। और इसको जब हम खेल के पश्चात, है ना, किसी प्रतियोगिता के बाद में जो है इसको करते हैं, और किस लिए किया जाता है, है ना, क्यों किया जाता है इसको, जिससे कि धीरे धीरे थकावट जो है भाई, थकावट जो है आपका धीरे धीरे आप थकावट से आराम की अवस्था में आ जाएं। थकावट से आराम की अवस्था में, थकावट की अवस्था में आपके शरीर में होता है क्या, लैक्टिक अम्ल जो है, है ना, लैक्टिक अम्ल का जो लेवल होता है बहुत हाई होता है, और उसी को धीरे धीरे वो लो करता है, सामान्य करता है, है ना। दिल की धड़कन को भी वो सामान्य करता है, जो आपकी श्वास दर होती है बहुत तेज होती है ना, उसको भी वह नॉर्मल करता है। इसलिए जो है प्रतियोगिक प्रतियोगिता या फिर खेल के तुरंत बाद हमें क्या करना चाहिए भाई, आराम करना चाहिए, कूल डाउन करना चाहिए। बिल्कुल इतना समझ में आ गया होगा। और चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न हमारा यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से किसे आनुवांशिक अनुमोदन माना जाता है। आनुवांशिक अनुमोदन कहने का तात्पर्य ये है कि जेनेटिक एंडोमेंट, है ना, जेनेटिक एंडोमेंट जो है स्पीड को, स्पीड यानी कि भाई आपकी जो गति होती है ना, गति को आप कहते हो आनुवांशिक अनुमोदन। जो गति है आपकी जो है आनुवांशिक अनुमोदन है, और इसी को आप लगाओगे कि भाई जो गति है आपका आनुवांशिक अनुमोदन माना जाता है। ठीक है, बिल्कुल याद रखना है कि गति होगी यहाँ पर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कम से कम प्रशिक्षणीय है? कम से कम प्रशिक्षणीय कौन सा होगा? तो कम से कम कहने का तात्पर्य मैंने अभी आपको बताया कि आनुवांशिक अनुमोदन जो है कौन सा होगा, वो गति होगा, स्पीड होगी। तो इसी का तात्पर्य ये भी है कि भाई जो गति है वो कम से कम प्रशिक्षणीय है, वह कम से कम प्रशिक्षणीय है। ठीक है, और अगला प्रश्न है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि कुशल योजना प्रारंभ की जाती है, तो कुशल योजना प्रारंभ की जाती है तो वह कौन सा होगा? तो भाई देखिए हमने बताया यहाँ पर गति और यहाँ पर भी आपका गति है ना, इसमें हो गया गति। तो जो कुशल योजना है इसमें जो है प्रारंभ की जाती है क्या भाई, कुशल योजना कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने के लिए। किस पर? कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने की, है ना, ये भाई पश्चात होगा, है ना, कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने के पश्चात होगा। ये जो कुशल योजना प्रारंभ की जाती है कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने के पश्चात शुरू की जाती है, प्रारंभ की जाती है। ठीक है, चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। ये तेज भाई उड़ बहुत रहा है, है ना भाई, इनकी उड़ान बहुत तेज है। तो भाई इसमें देखते हैं कि कौन सा खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है। तो कौन सा खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं यहाँ पर कहा जा रहा है। तो देखिए जो यहाँ पर दिखाया गया है क्या भाई, देखो आप यहाँ पर हमने देखा व्यक्तित्व मतभेद का सिद्धांत, ये भी तो भाई प्रशिक्षण का सिद्धांत है, प्रशिक्षण का सिद्धांत है। यहाँ पर अतिभार का सिद्धांत भी प्रशिक्षण का सिद्धांत है, इसी के अंतर्गत आता है। अनुपयोग उपयोग का सिद्धांत भी इसी के अंतर्गत। निरंतरता होती है, प्रगति होती है, सामान्य विशेष की तैयारी होती है। लेकिन जो अभिप्रेरणा का सिद्धांत है ना, अभिप्रेरणा का सिद्धांत जो है ना, ये क्या है? ये जो है भाई, ये है आपके मनोविज्ञान के अंतर्गत आएगा। मोटिवेशन आप जो है पढ़े होंगे मनोविज्ञान में, है ना, मनोविज्ञान में आपने, खेल मनोविज्ञान में आपने मोटिवेशन का सिद्धांत पढ़ा है, ना कि खेल सिद्धांत में, खेल प्रशिक्षण में। ठीक है, तो भाई ये इसमें नहीं होगा, ये याद रखना है आपको। और चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि एथलीट का कौन सा मुख्य अभ्यास है जो उसे निपुण बनाता है? निपुण बनाता है कहने का तात्पर्य ऐसा है कि भाई सही और पर्याप्त अभ्यास, क्या सही और पर्याप्त अभ्यास जो है वही जो है एक एथलीट को क्या बना सकता है, है ना, उसमें जो है निपुण बना सकता है। कहने का तात्पर्य भाई एथलीट द्वारा जो सही तरीके से अभ्यास किया गया है उसके परफॉर्मेंस में जो है क्या लाता है, सुधार लाता है। भाई टीम वर्क में भी अपना सही योगदान तभी देगा जब वह सही तरीके से, है ना, और पर्याप्त अभ्यास करता है। ठीक है, इतना हो गया आपका। अगले प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक कुशल प्रशिक्षण का संबंध है। एक कुशल प्रशिक्षण का संबंध क्या होता है भाई, किससे होता है? एक जो कुशल प्रशिक्षण होता है ना, तो उसका संबंध इससे होता है कि वह त्रुटि को ढूंढता है। भाई एरर कहाँ है, इसको ढूंढकर उसमें सुधार करना। क्या होता है भाई, उसमें त्रुटियों को ढूंढने का और उपयुक्त सुधार करने सा है जो एक कुशल प्रशिक्षण होगा, है ना। भाई प्रशिक्षण तकनीकी कौशल, ज्ञान और व्यवहार सिखाने की ऐसी प्रक्रिया है जिसका लक्ष्य क्या होता है, किसी व्यक्ति की योग्यता और आकांक्षा के अनुरूप तरीका अपनाकर भाई उस व्यक्ति में जो है प्रदर्शन को सुधारना है। क्या करना है, प्रदर्शन को क्या करना है, सुधारना है। उनकी त्रुटियों को, उनकी गलतियों को निकालकर उनके प्रदर्शन में सुधार करना है। ठीक है, ये होती है कुशल प्रशिक्षण का संबंध। अगला प्रश्न देखा जाए, इसमें कहा जा रहा है कि खेल के क्षेत्र में कुछ दुर्घटनाएं किसकी वजह से होती हैं। तो देखिए, जब खेल के क्षेत्र में पूछा जाए तो दुर्घटनाएं होती हैं दोषपूर्ण उपकरण के कारण। दोषपूर्ण जो उपकरण होते हैं, है ना, उसके कारण जो है भाई होती है वहां पर दुर्घटनाएं। आप इसको सबसे सही ऑप्शन यहाँ पर लगाएंगे कि दोषपूर्ण उपकरण के कारण जो है खेल के क्षेत्र में दुर्घटनाएं होती हैं, दोषपूर्ण उपकरण के कारण होती हैं। ठीक है, अगला देखते हैं।
खेलों में हम घायल कैसे हो जाते हैं, कहने का तात्पर्य जब घायल की बात आए, इंजर्ड होने की बात आए, तब हम लगाते हैं वहाँ पर खेलों के नियम का पालन ना करने से। अगर आप खेलों के नियम को नहीं पालन करते हैं तो भाई वहाँ पर होगा क्या, वहाँ पर आप जो है इंजर्ड हो सकते हैं। लेकिन जब खेल में दुर्घटनाएँ होती हैं तो मैंने इसके पहले बताया कि भाई दोषपूर्ण उपकरण के कारण, है ना, दोषपूर्ण उपकरण के कारण जबकि जो हम खेलों में घायल होते हैं तो वो अगर खेल का नियम का पालन सही तरीके से नहीं करेंगे तो भाई चोट लगने की संभावना वहाँ पर बढ़ जाएगी और उस समय जो है हम जो है इससे नहीं बच सकते जब तक कि हम नियम का पालन ना करें। ठीक है, इंजर्ड होना ही होना है। फिर अगला देखते हैं कि निरीक्षण समझा जाता है, निरीक्षण समझा जाता है तो यह भाई यहाँ पर सबसे उपयुक्त सही जो देखा जाएगा कि भाई निरीक्षण का तात्पर्य होता है भाई अवलोकन करने की अनुभूति, है ना, क्या अवलोकन करने की अनुभूति, वो भी सक्षम अवलोकन की अनुभूति होती है। क्या निरीक्षण जो है एक सक्षम अवलोकन की अनुभूति समझा जाता है। ठीक है, बिल्कुल याद रखिएगा, हर एक प्रश्न आए हुए हैं आपके TGT, pgt और एलटी ग्रेड में। ठीक है, जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जाती है। तो भाई जिम्नास्टिक कला को अगर उत्तम प्रकार से सीखी जाएगी तो उसमें होना क्या चाहिए, सहायक सामग्री। क्या सहायक सामग्री तथा उपकरणों के प्रयोग से, सहायक सामग्री से भी और उपकरणों के प्रयोग से हम क्या सीखते हैं, जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जा सकती है। अब वो चाहे पुरुष की हो या फिर महिला की, इनके जो है बिल्कुल अलग-अलग जो है उपकरण होते हैं, है ना, विभिन्न विभिन्न उपकरण होते हैं और नियमित तरीके से प्रयोग करने से ये लोग बिल्कुल निपुण हो जाएंगे, उसमें बिल्कुल निपुण हो जाते हैं। और अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर कहा जा रहा है कि श्रव्य प्रदर्शनी साधन अध्यापक की सहायता करता है। जो श्रव्य प्रदर्शनी साधन होता है वो क्या करता है भाई, अध्यापक की सहायता करता है, तो वो इफेक्टिव बनाता है। किसको भाई, प्रभावशाली बनाता है उसके पाठ को। उसके पाठ को कैसे बनाता है, वो बनाता है जो श्रव्य दर्शनी होती है भाई, वो आपके जो पाठ को है ना वो प्रभावशाली बनाता है। क्या करता है, प्रभावशाली बनाता है, ये याद रखना है आपको। ठीक है, चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न यहाँ पर कहा जा रहा है कि कक्षा का प्रबंध निर्भर करता है। जो कक्षा का प्रबंध है ना वो किस पर निर्भर करता है, तो भाई जो सिखाने वाली क्रिया है ना, है ना, सिखाने वाली क्रिया का जो प्रकार है ना उसके ऊपर निर्भर करता है कि भाई कक्षा का प्रबंध जो है, है ना, कक्षा का प्रबंध किस पे, सिखाने वाली क्रिया का जो प्रकार होगा उसके ऊपर निर्भर करता है। ठीक है, यहाँ पर ये सही है। और अगला प्रश्न देखते हैं कि यहाँ पर कहा जा रहा है सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग है। जो सबसे अच्छा अध्यापन है, है ना, सबसे अच्छा अध्यापन जो है भाई दो तरफ सक्रियता का है।
दो तरफ सक्रियता का जो अध्यापन है वो सबसे सही माना जाता है। इसमें होता क्या है, इसमें सीखने और सिखाने वाले दोनों क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। भाई यहाँ पर सीखने वाला है और यहाँ पर भाई सिखाने वाला है, है ना। तो ये दोनों सक्रिय होंगे तभी भाई इनकी उद्देश्य की पूर्ति होगी, किनकी भाई सीखने वाले की और सिखाने वालों की भी, है ना। तो ये दो तरफ सक्रियता होती है, क्या सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग है। बिल्कुल इसको याद रखें। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि बैलास्टिक प्रशिक्षण तरीका सबसे अच्छा प्रशिक्षण है बढ़ाने का। तो भाई जो बैलास्टिक प्रशिक्षण है वो सबसे अच्छा प्रशिक्षण है किसको बढ़ाने को? तो भाई हम हो जाते हैं क्या, बिल्कुल फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, है ना। बैलास्टिक प्रशिक्षण से, है ना, बैलास्टिक ट्रेनिंग से हम हो जाते हैं बिल्कुल लचीलापन आ जाता है, फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, रबड़ बन जाते हैं बिल्कुल, है ना। तो ये जो है शरीर का लचीलापन बढ़ाने का सबसे अच्छा प्रशिक्षण है क्या, बैलिस्टिक प्रशिक्षण। यह जो है लचीलापन फ्लेक्सिबल बनाने का सबसे उपयुक्त प्रशिक्षण माना जाता है। तो अगले प्रश्न पर देखते हैं भाई, यहाँ पर है कि किसी भी खेल में अधिकारियों की आवश्यकता क्यों पड़ती है? तो भाई सिंपल सी बात है कि जब रेफरीज नहीं होंगे, अधिकारी नहीं होंगे, तो जो खेल का नियम है ना उनका पालन सही तरीके से नहीं हो पाएगा। तो भाई कहने का तात्पर्य है कि खेल के नियमों का जो सही से पालन करना है तो आपको रेफरीज रखने पड़ेंगे, है ना। भाई आपको वहां पर अधिकारियों को रखना पड़ेगा, उनकी परम आवश्यकता होगी। क्यों होगी कि भाई नियमों के साथ खेलने के लिए अधिकारी की जरूरत पड़ती है। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। और वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिए बिना भाई हेजिटेशन के, आप वीडियो को लाइक जरूर करिए, है ना। बिल्कुल आप तो भाई भविष्य निर्माता हो, है ना, तो इसलिए जो है आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपको हर दिन कुछ न कुछ मिल रहा है सीखने के लिए। ठीक है भाई, परीक्षण के लिए शून्य परिकल्पना से कोई बेहतर उपकरण नहीं है जानने के लिए। फिर से एक बार देखते हैं कि जो शून्य परिकल्पना से कोई बेहतर उपकरण नहीं है जानने के लिए, तो ऐसा कौन सा है? तो यहाँ पर यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो माध्यमों के जो प्रभावी अंतर होता है, यहाँ का कहने का तात्पर्य यह है कि जो माध्यमों में प्रभावी अंतर होता है, है ना, इसके जानने हेतु परीक्षण के लिए शून्य परिकल्पना से बेहतर कोई उपकरण नहीं है। तो जो प्रभावी अंतर है इनको अगर हमें जानना है तो सबसे बड़ी बात है कि वहां पर माध्यम में प्रभावी अंतर जानने के लिए हम क्या करते क्या है, शून्य परिकल्पना से शुरुआत करते हैं। ठीक है, माध्यम में प्रभावी अंतर को जानने के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर आपका सबसे बेहतरीन प्रश्न आ गया कि भाई जे सी परीक्षण मापता है। तो जे सी आर भाई यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जंप है ना, फिर चिनिंग अप, फिर रनिंग है ना, हर्डल है ना, भाई ये तो हो गए। ये मापते किसको हैं? ये मापते हैं आपके सामान्य गामक योग्यता को। किसको? सामान्य गामक योग्यता को मापा जाता है जे सी आर टेस्ट से। ठीक है, बिल्कुल आप याद रखिएगा कि सामान्य गामक योग्यता जो है जेसीआर परीक्षण मापता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर जो शामिल है, मैंने आपको पहले ही बताया कि भाई जेसीआर परीक्षण में शामिल है, तो जेसीआर परीक्षण जो है भाई मोटर स्किल्स का परीक्षण करते हैं इसमें, है ना, सामान्य मोटर स्किल स्किल का परीक्षण करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि भाई sergeant jump, J for jump, भाई इसमें हो गया सार्जेंट जंप। फिर आता है आपका क्या भाई, इसको आप वर्टिकल जंप कहो या फिर सार्जेंट जंप कहो, तो ये तो आपका जे से हो गया, है ना, जे से हो गया। फिर भाई सी की बात आती है तो उसमें जो है आप वहां पर चिनिंग अप लगाओगे, ठीक है, ये हो गया। फिर आप जो है शटल रन, मैंने बताया कि जो आर से है ये आर से हो जाएगा आपका शटल रन, बिल्कुल। और इससे मापते क्या हैं, इससे मापते हैं मोटर स्किल्स, है ना भाई, इससे हम सामान्य मोटर कौशल का परीक्षण करते हैं। धीरे धीरे हम अपने अंतिम प्रश्नों की तरफ पहुंच रहे हैं और आपका अगला प्रश्न है कि गामक गुण निम्नलिखित में से किसका आधारभूत मान गए, है ना। तो भाई ऐसा है तो ये जो है गामक गुण जो है आधारभूत किसके माने गए हैं, तो ये क्रीड़ा कौशल के माने गए हैं। क्या? क्रीड़ा कौशल के। इसमें क्या होता है, जैसे कि एक बालक के जो गामक विकास होता है ना, वो कई प्रकार से प्रभावशाली होता है। तो भाई कई प्रकार से कहने का तात्पर्य है कि भाई वो जो है क्रीड़ा कौशल में जो है अब बाल्यावस्था में गामक जो नियंत्रण स्थापित हो जाने के कारण वो जो बड़ा होकर साइकिल चलाए, मोटरसाइकिल चलाए या फिर गामक क्रियाओं को, कोई भी जटिल गामक क्रिया है उनको कर सकता है। किसके कारण? जो भाई जो क्रीड़ा कौशल है, है ना, तो गामक विकास अनेक कारण से प्रभावित होते हैं। ठीक है, अलग देखते हैं और अगला देखते हैं, बिल्कुल अंतिम प्रश्न है अपना। यहाँ पर कहा गया है कि भाई सबसे उत्तम विधि कौन सी है गामक कौशल सीखने की? भाई मोटर स्किल है ना, क्या मोटर स्किल सीखने की, मोटर स्किल सीखने की जो सबसे उत्तम विधि है वो कौन सी विधि है? तो जो अभ्यास विधि मानी जाती है। क्या अभ्यास विधि जो है सबसे सुपर है इसको सीखने की। अभ्यास विधि कहने का तात्पर्य है कि भाई तैरना, दौड़ना, साइकिलिंग करना, ये सभी जो है, है ना, इसमें होता क्या है कि भाई अभ्यास से सुधार होती है, है ना, और परिपक्वता आती है भाई, है ना, परिपक्वता आती है। तो इस प्रकार से आज का जो आप वीडियो देख रहे थे हो गया यहीं पर टॉप 25 होता है समाप्त। भाई आपको बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए और वीडियो को लाइक और कमेंट करने के लिए। नमस्कार।